कैसे हैं आप सभी? तो आज फिर हम एक नए क्वेश्चन के साथ आ गए हैं। Barium chloride on reacting with ammonium sulphate forms barium sulphate and ammonium chloride. ठीक है, which of the following correctly represent the type of reaction. यहाँ चार टाइप ऑफ रिएक्शन दिया हुआ है और आपको बताना है कि इनमें कौन सा सही टाइप है। ठीक है, यदि आपको ये क्वेश्चन आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को पॉज करिए और खुद से एक बार आप ट्राई करिए। ठीक है, चलिए देखते हैं। देखो रिएक्शन को समझने के लिए पहले ये ध्यान से देखो कि हमारे पास ये क्या हो गया, बेरियम क्लोराइड हो गया, और नेक्स्ट इसमें क्या रहा है, अमोनियम सल्फेट। देखिए अमोनियम सल्फेट का formula N H four whole twice S O four. ठीक है, यदि आप फार्मूला जो भी है उस कैसे बनाते हैं उसको अच्छे से सीख लीजिए, क्योंकि यदि आपको फार्मूला नहीं आएगा तो आप जो है रिएक्शन नहीं कर पाओगे। अब ध्यान से देखो, बेरियम हमारा क्या है, पॉजिटिव आयन है। ठीक है, क्लोरीन कैसा है, नेगेटिव आयन है, अमोनियम कैसा है, पॉजिटिव आयन, और सल्फेट हमारा है नेगेटिव आयन। आप जानते हो यहाँ होगा क्या, क्योंकि आयंस हैं तो आयंस की एक्सचेंजिंग होती है, तो बेरियम हमारा किसके साथ चला जाएगा, सल्फेट के साथ, और अमोनियम चला जाएगा क्लोरीन के साथ। तो यदि बेरियम जाएगा सल्फेट के साथ, ध्यान से देखो क्या बन जाएगा, B A S O four बन जाएगा, और एक दूसरा हमारा जो कंपाउंड बनेगा वो होगा N H four C L. ठीक है, two N H four C L हो जाएगा। अब आप जानते हो कि जो बेरियम सल्फेट है वो एक प्रेसिपिटेट होता है, यानी ये अपने साथ वाले सोल्यूशन में डिसॉल्व नहीं होता है। ठीक है, तो अब देखो यहाँ दो तीन चीज़ें एकदम क्लियर हो गई भाई, आयंस का एक्सचेंजिंग हो रहा है फर्स्ट, और दूसरा यहाँ प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन हो रहा है। तो आयंस का एक्सचेंजिंग जिसमें होता है वो हमारा रिएक्शन होता है डबल डिस्प्लेसमेंट। ठीक, तो इसका मतलब है ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। लेकिन ध्यान से देखिए इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है, जिसमें कि आप देख रहे हो कि जो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है उसी को हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ दूसरा और चौथा ये दोनों ही यहाँ पे करेक्ट होंगे। ठीक है, अब यह है कि ये ऐसा कैसे हो सकता है कि क्या प्रेसिपिटेशन और डबल डिस्प्लेसमेंट सेम है? यदि सेम है तो फिर हम इनको क्यों दो अलग-अलग नेम दिए हैं? ठीक है, तो इसको बहुत अच्छे से समझो। देखो क्या होता है, जो आपका डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, double displacement reaction, double displacement reaction जो है ना, ये दो टाइप का होता है। ठीक है, double displacement reaction two type का होता है। फर्स्ट आपका क्या होता है, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन जिसका एग्जाम्पल आप ऊपर देख रहे हो। दूसरा होता है न्यूट्रलाइजेशन, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल तो आप ऊपर देख रहे हो, अभी अभी आपने देखा जिस भी रिएक्शन में प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है उसको हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शन बोलते हैं। लेकिन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होता है, तो आपके लिए एक एग्जाम्पल हम आपको बता दे रहे हैं। जब कोई भी एसिड, जब कोई भी एसिड किसी बेस से कंबाइन होता है ना, तो वहाँ पे आप जानते हो क्या बनता है, सॉल्ट और वाटर बनता है, और इसी को हम क्या कहते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। कोई एग्जाम्पल की यदि हम बात करें तो ध्यान से देखो, आ, हमारा मान लो हमने बेस ले लिया एन ए ओ एच, ठीक है, चलो इसको इधर से हटाकर हम जो है एसिड लिख देते हैं पहले, जैसे एच सी एल कर लिया और बेस के नीचे हो गया एन ए ओ एच, ठीक है। ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा एन ए सी एल और यहाँ हो जाएगा एच टू ओ। तो अब इसमें हुआ क्या कि एसिड और बेस थे, यहाँ दोनों ने एक दूसरे को न्यूट्रल कर दिया और सॉल्ट और वाटर बना लिया, इसीलिए हम इसको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। तो दो तरीके का डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है। सो यहाँ पे हमारा सेकंड ऑप्शन भी करेक्ट है और फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट है। सो जो ऑप्शन दिया हुआ है, जो स्टेटमेंट का ऑप्शन है, उनमें कौन सा सही होगा, तो यहाँ सही होगा डी वाला, क्योंकि इसमें सेकंड और फोर्थ दोनों दिया है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। थैंक यू। यदि आपको, अ, ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है। जो वीडियो है उसको आप लाइक करिए, फ्रेंड के साथ शेयर करिए और ऐसे ही अच्छे वीडियोज़ और क्वेश्चंस के लिए चैनल को प्लीज़ बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे आप हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you, thank you so much.